पहले कमपनी आ जाती है धीपक नाइट्रेड ये कमपनी का शिर अभी 2555 रुपीस के लेवल के उपर ट्रेड करता हूं नज़र आ रहा है इस कमपनी के अंदर आज की दिन अच्छी का सी गिरावट देखने हो मिली है अल्मोस्ट यहां पर 3-4% की आसपास की गिरावट है तो इस कमपनी के अंदर क्या करना चाहिए तो यहां पर एक्सपैक्ट इया जा रहा है कि जो रिजल्ट्स हैं यहां पर आने वाले समय में कैमिकल सेक्टर के तो वो यहां पर खराब आ सकते है तो इसी के वज़े से प्रॉफिट बुकिंग चल रही है यह सारे कि तरे के सारे के खरीदारी करनी चाहिए के नहीं तो देखो यहां पर दीपक नैटरेट की बात कर से कंपनी अल्रेडी मलटिबर कर रीटेंन देती हुई नजर आ रही है कंपनी के शिरकेंद खरीदारी करना है थो मोझेटी रूपीज के अर्सपास के लेवल के उपर खरीदारी चल सकते हो बाकि इस कंप Tube के अगर ज़दा गिरावट आती है तो कंपनी के शेर के अंदर आप लोग यहाँ पर 2000 रुपीज के आजपास की मलब लेवल के उपर खरीदारी करके चल सकते हो लॉंग टम के लिए यह कंपनी अच्छी नज़र आ जाती है होड करना पड़ेगा कंपनी के आप टाइम दिना पड़ेगा कंपनी पैसा कमा कर देगी ठीक है तो इस कंपनी के उपर आप लोगों को जरूर से फोकस रहना चाहिए अभी हम बात कर लेते हैं कल के दिन आप वॉल्यम के साथ जब गिरावट आती न तब उसको यहाँ पर एक मलब थमने देना चाहिए मलब यहाँ बार थुड़ा वेट करना चाहिए उसके बाद कोई सपोर्ट बनता है तो सपोर्ट के उपर खरीदारी करनी चाहिए ठीक है यह चीज याद रखना अभी हम बात कर ल लेवल देखने को मिल जाता है एंड़ 640 रुपीज का लेवल यह दोनों यहाँ पर सपोर्ट लेवल है मेरा ऐसा रेकमेंडेशन रहेगा कि इस कमपनी के इंदर 720 रुपीज एंड़ 640 रुपीज में से 640 रुपीज के लेवल के उपर आप लोग खरीदारी करके चल सकते ह हो क्योंकि कमपनी का शेर अभी आपर प्राइस टू अर्निंग रेशियो के मामले में थोड़ा आपर थोड़ा ओवर वेल्यूड देखने को मिल रहा है और इस कमपनी ने बोनस शेर भी दिया है तो यह कमपनी यहाँ पर तीजी में तो आएगी पर कमपनी को यहाँ पर टा करकी चल सकती रिख है अभी इंब बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में और कंपनी आरेस इभी यहाँ पर 50 के आराउंड देखने मिल रहा है वाला मिलभे आने वाले सामय में रिखंच तो 40 रुपे के लिवल के उपर जरूर से खरीदारी करना ठीक है अगली कमपनी आ जाती है एस्ट्रल इस कमपनी का शेर यहां पर से 2180 रुपिस पर अभी ट्रेट का ताओ नजर आ रहा है कमपनी का शेर अभी यहां पर सपोर्ट के पास ही है ठीक है आप लोग देखोगे तो कमपनी का शेर यहां पर से एकड़म सपोर्ट के पास देखने मल रहा है और यह कमपनी ने यहां पर से बहुत बार यह दोनों ही सपोर्ट को ध्यान मरत रखते हुए इस कमपनी के उपर जरूर से FOCUS रखना कमपनी वैस से प्यार FUNDAMENTAL STRONG है और इस कमपनी के अंदर यहां अच्छे वॉल्यम के साथ यहां पर अच्छी कासी गिरावट आ चुकी है जो यह शेर आप लोगों को यहां पर से 2000 रुपे के आसपास देखने को मिलता है तो इस कंपनी के इंदर जरू से खरीदारी करके चल सकती हो अभी कंपनी का शेर यहां पर से 180 रुपीज के आसपास चल रहा है 2000 रुपे के लेवल के ऊपर आप लोग खरीदारी करकर इस कंपनी के अंदर लॉंग टम के लिए और मीडियम टम के लिए बने रह सकती हो यह कंपनी अच्छा फाइदा पहुचा हैगी और कंपनी ने आपर एक रेंज पैटन में यहां पर कंपनी बहुत राइम स चल रही थी और उसके बाद यहां पर कंपनी के शिरिक अंदर आज की दिन अब ब्रेक आउट होनी के बाद ब्रेकडाउन आ चुका है तो यह फिज से यहां पर रेंच बेटन के अंदर चल सकती है तो इस कंपनी के अंदर शॉट टम में खरीदारी एंन बिक्वाली करनी है तो इस company के अंदर आप लोग ऐसे करके strategy अपना कर सकते हो अगली company आ जाती है इंडिया मार्ट, इंडिया मार्ट का जो share है वो यहाँ पर अभी trade का तागो नज़र आ रहा है 8541 रुपीस के लेवल के उपर, इस company के अंदर जो आप लोगों को खरीदारी करनी है तो यहाँ पर यह दो लेवल्स है देखो एक तो support level के पास ही देखने मिल रहा है company का share और इस company के अंदर आप लोग current level पर खरीदारी करते हो तो थोड़ा से यहाँ पर रिस्की बन जाता है बाकी इस company के अंदर बहुत जादा पैसा है तो आप लोगों पास इस company के अंदर current level के ऊपर खरीदारी करके चल सकते हो ठीग है बाकी इस company के अंदर खरीदारी करनी है तो मैं इस company के शिर को कब खरीदूँगा जब यहाँ पर company का share 6,940 रुपिस के level के आसपास या 7,750 रुपिस के level के आसपास company का share आएगा तो ज़रू से इस company के अंदर मैं buying करूँगा और यह company के share के अंदर कल के दिन जहान से देखना है जो बाजार का reaction है इस company के results आ जा जा रहे है अगली company आ जादे है Reliance Industries इस company का share 2635 रुपिस के level के उपर अभी trade कता हो नज़र आ रहा है company RSI यहाँ पर 49 पर चल रहा है company के share के अंदर जो गिरावट आती है आने वाले समय में तो इस company के अंदर देखो यह company को या ना current level के उपर long term के लिए खरीदारी करने है ना तो current level के उपर खरीदारी कर लो आँख बन करकर आप लोगों को कोई भी यह company नुकसान नहीं पहुचाएगा नुकसान आप लोगों के portfolio में नहीं होगा जो आप लोगों को यह company के share को लेते हो तो ठीक है अभी आप लोगों को इस company के अंदर खरीदारी करने है तो best levels कौन से रहेंगे तो 2,400, 2,480 रुपीज का level जहां पर आप लोग खरीदारी करके बाइंग करके चल सकती हो और दूसरा आप लेवल आजा था है 2,270 रुपीज का level तो यह दोनों ही level से जहां पर आप लोगों खरीदारी करके चल सकती हो पर यह चीज़ यह तरखना 2,480 के इस कंपनी के इंद रखिक है है इसा कंपनी का शिर अब यह चैetा आ तो नजदया हॉपर और कंपनी के शेर करके अंदर आने वाले समय में खरीदारी करने जो लोग भी लοग पी लोग खरीदार करकर इस कंपनी के अंदर लॉंग टर्म के लिए बने रह सकती हो यह कंपनी के शेर के अंदर यह जो लिवल है वह आपकर ब्रेक हो जाता है तो अगला लेवल यहां पर से आप लोगों को देखने को मिल जाएगा 1,100 रुपीज का लेवल तो आप लोगों को खरीदारी करने के दो लेवल मिल गए मेरे इसाब से यह कंपनी का शेर 1,220 रुपीज का लेवल नहीं तोड़ेगा कंपनी के रिजल्ट्स यहां पर आया है बहुत ज़्यादा इंप्रेसिड नहीं देखने को मिल रहे एसी के एविकिर में क्या होता है पर कंपनी के शुरिक एंतर खरीदारी करने के यह ूइट ज्यादा इंपोर्टन रहे तो यह जीज को थो इसाफियाद में रखते हुए इस कंपनी के रिखते हो यह भी हमआतरों प्रणाइब देखने को मिला इसी के वज़े से गिरावट आइए और यह चीज याद रखनी है आने वाले समय में फैस्टिव सिजन आ रहा है यह सारी के सारी कंपनिया बहुत ज़्यादा तेजी में देखने को मलीगी वह सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस कंपन से खरीदा रिखना है और यह बिल्कुल भी मिस करना मत करना यह चीज याद रखना यह बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बनाने का जर्या हो सकता है तो इसी के बाचे से मैं बोल रहा हूं अभी बात के लिए अगली कंपनी के बारे में अगली कंपनी आ जाती है एशन आपर से रीकवरी भी इतनी सदा कर लें देखो है आप आप लोग देखोगे तो रीकवरी देखने को मिली है कंपनी के शिर्क अंदर फिर सेडिक है तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए इस कंपनी के अंदर देखो सेलिंग परिशर तो है ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि से खरिदारी करनी है तो 2850 रुपीज का लेवल एंट 2966 का लेवल मुलला आप लोग्तोट सेच्टी का लेवल अंड टू ताउजड़ अटच्टी सीुअ करे लेवल इन तो ऊट रूपिज का लेवल समय में आची मांड कंपनियों की रहती है तो यह सो धियान को पर जरू से अग्ली कमणी के बारे में अगीन होने आ रहा है थो दौजन ढ अर्बीक ओंड से लिए और जो खरीदा़ मिला है एक opportunity है खरीदारी करने की तो आप लोग इसी level के उपर current level के उपर खरीदारी करके चल सकते हो और current level के उपर खरीदारी नहीं करने है और कल की दिन भी कमणी का शिर गिरता है और ये इस level के उपर 2200 रुपीज के लेवल के उपर इस था पूर थूरा वह दिखाता है तो इस company के अंदर 2200 रुपीज के लेवल के उपर जरूर से खरीदारी करना बहुत जदा फायदे में रहोगे long term में long term में ये company वैसे भी यार इस company ने बहुत अच्छे return दिये है आने वाले समय में ये company और जदे अच्छे returns दे सकती है इस से इसको दियार में रखते हुए इस company को long term के लिए hold करके चल सकते हुए इस company के ये लेवल के उपर डिक है और जबाए फिर मिल्ट अन्च था जवरविग विए